दोस्तों Dunki रिलीज हो चुकी है। तो दोस्तों आपको Shah Rukh Khan की वो सुपरस्टार वाली क्रेज और स्टारडम की फिल्म देखनी है तो ये फिल्म आपके लिए नहीं है। हाँ दोस्तों, क्योंकि इस फिल्म के डायरेक्टर है राजकुमार हिरानी। हाँ दोस्तों, और वो अपने फिल्म में हर सुपरस्टार हर एक्टर को ऐसे सेट करते हैं कि उसका कैरेक्टर एक आइकॉनिक रोल बन जाए। तो दोस्तों अभी Dunki Movie की बात करें तो भाई Shah Rukh Khan, तापसी पन्नू और विकी कौशल तीनों ने भी बहुत जबरदस्त एक्टिंग की है। खास करके भाई विकी कौशल, इनका छोटा सा रोल है पर इन्होंने भाई धमाका कर दिया। दोस्तों विकी कौशल ने अब तक जितनी भी फिल्म की है उन सबसे अच्छा परफॉर्मेंस और बेस्ट एक्टिंग Dunki में दिखाई है। दोस्तों अब बात करें Dunki के फर्स्ट हाफ की तो फर्स्ट हाफ ह्यूमर और कॉमेडी में निकल जाता है और फिल्म का सेकेंड हाफ ह्यूमर और इमोशंस में निकल जाता है। दोस्तों आपको इस फिल्म में पठान और जवान जैसे ऐसे मास एक्शन देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों बाकी इस फिल्म में Dunki प्रोसेस बहुत खतरनाक दिखाई गई है। तो भाई आपको यह हमारा रिव्यू कैसा लगा हमें comment बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे रिव्यू देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। जय हिंद।